दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अग्निवीर वायु इंटेक जीरो वन दो हज़ार पच्चीस के लिए अपना ऑनलाइन फॉर्म घर बैठे किस तरीके से भर सकते हैं। तो दोस्तों, मैं स्टेप बाय स्टेप एक लाइव डेमो फॉर्म फिल करके दिखाऊंगा, जिसको देखकर आसानी से आप अपना फॉर्म भर सकते हैं। तो दोस्तों, आपको वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको फॉर्म भरने में किसी प्रकार की दिक्कत ना हो, अच्छे से समझ में आ जाए। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अशोक और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको इस साइट पर आना है, यहाँ से फॉर्म फिलअप होता है तो आपको इसकी लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से आप अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको फॉर्म भरने से पहले इसकी जो डिटेल्स है उस पर भी मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई है, तो आप इसको पढ़ लेना है अच्छी तरीके से, इसका नोटिफिकेशन, उसके बाद में आप अप्लाई कर सकते हैं अगर एलिजिबल है तो। यहाँ पर आप देख सकते हैं अग्निवीर वायु इंटेक जीरो वन दो हज़ार पच्चीस की जो है ये वैकेंसी, तो 2024 में जो फॉर्म फिलअप होता है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे पहले अपना लॉगिन आईडी पासवर्ड डालना है, तो इसके लिए आपको क्लिक here to registered इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर कैंडिडेट नेम, यहाँ पर आपको अपना कैंडिडेट का नेम डालना है, जो भी आपकी मार्कशीट के अकॉर्डिंग है टेंथ की, उसके हिसाब से ही अपना नाम डालिएगा। यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी डालना है और यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है और जनरेट ओटीपी इस पर क्लिक करेंगे और तो यहाँ पर आपका ओटीपी ऑन ईमेल आईडी का और यहाँ पर ओटीपी ऑन मोबाइल, तो यहाँ पर ईमेल आईडी, यहाँ पर मोबाइल का ओटीपी डाल के और ये कैप्चा कोड को आपको यहाँ पर इसको फिल करना है और यहाँ पर रजिस्टर्ड बटन पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर दोस्तों आपको अपना यूज़र नेम में अपनी ईमेल आईडी डालेंगे और यहाँ पर आपका पासवर्ड आपकी ईमेल आईडी पर मोबाइल नंबर पर भेज दिया जाता है। अपनी यूज़र आईडी पासवर्ड डालेंगे, कैप्चा कोड को फिल करेंगे, लॉगिन करेंगे। तो यहाँ पर आपको नया पासवर्ड बनाना है। यहाँ पर आपको न्यू पासवर्ड में कम से कम आठ अक्षरों का और ज़्यादा से ज़्यादा सोलह अक्षरों के बीच में, आठ से सोलह अक्षरों के बीच में आपको एक नया पासवर्ड बना लेना है, जिसमें एक अक्षर बड़ा रख लेना है, बाकी छोटे अक्षर और स्पेशल कैरेक्टर यहाँ पर आप देख सकते हैं, और कुछ नंबर भी डाल देना है। दोनों में सेम पासवर्ड डालेंगे और ये कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिल करेंगे और रीसेट माय पासवर्ड इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ आपका जो डेटाबेस है ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले इंस्ट्रक्शन, तो यहाँ पर जो इंस्ट्रक्शन है आपको इसको सबको पढ़ लेना है। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों इन दोनों डब्बों पर आपको टिक कर देना है और कंटिन्यू टू रजिस्ट्रेशन इस पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर आपको कुछ देर वेट करना है। फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी जो डिटेल्स है वो यहाँ पर भरना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक लाइव डेमो फॉर्म फिल करके दिखा रहा हूँ, जिसको देखकर आसानी से अपना फॉर्म भर सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको फॉर्म भरने में किसी प्रकार की दिक्कत ना हो, अच्छे से समझ में आ जाए। तो अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करें और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो यहाँ पर दोस्तों आपको फादर्स नेम, इस बॉक्स में फादर्स नेम डाल देना है। आपकी जो डिटेल्स है टेंथ की मार्कशीट के हिसाब से ही डालना है। यहाँ पर मदर्स नेम डालेंगे इस बॉक्स में। यहाँ पर आप मेल कैंडिडेट है या फीमेल कैंडिडेट वो सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आपको select your date of birth, तो यहाँ पर इस कैलेंडर से सबसे पहले ईयर सेलेक्ट करेंगे और फिर उसके बाद में यहाँ पर डेट, ये अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। और are you serving in any E I A F, अगर आप पहले से इस डिपार्टमेंट में है तो यस कर सकते हैं, नहीं तो आपको नो पर टिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों सेव एंड कंटिन्यू करेंगे। तो अगली स्टेप आती है qualification based on which you are applying for requirement I A F. तो यहाँ पर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपके पास में क्या है, यहाँ पर ten plus two twelfth intermediate equivalent with English and with without physics and math. अगर आपके पास में इंग्लिश सब्जेक्ट है और विथ विदाउट फिजिक्स है तो आप ये वाला सेलेक्ट करेंगे। अगर थ्री ईयर डिप्लोमा कोर्स और यहाँ पर ये है तो ये सेलेक्ट करेंगे, और टू ईयर वोकेशनल कोर्स है तो ये सेलेक्ट करेंगे। तो ये आपको अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों जैसे आप सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आपकी जो क्वालिफिकेशन है यहाँ पर आप देख सकते हैं you have been declared as pass in ten plus two intermediate, पचास परसेंट मार्क्स के साथ में आपको पास होना चाहिए और English by the concern education board, तो आपके पास में ये क्वालिफिकेशन होना चाहिए। तो यहाँ पर यस करेंगे तो आपकी डिटेल्स यहाँ पर आ जाएगी। तो यहाँ पर have you been declared as per in physics math subject, तो आपके पास में ये है तो आप यहाँ पर यस करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी जो ये ऑप्शन आएंगे। अगर आपके पास में नहीं है तो आप यहाँ पर नो करेंगे। तो यहाँ पर ओनली आर्ट्स से है या साइंस से है या कॉमर्स पे है, कोई भी सेलेक्ट कर सकते हैं, आपके उसके हिसाब से यहाँ पर पोस्ट आ जाएगी। यहाँ पर दोस्तों अगर आपका फिज़िक्स और मैथ सब्जेक्ट यहाँ पर नहीं है तो आप यहाँ पर आर्ट्स से है तो भी भर सकते हैं, साइंस से है या कॉमर्स वाले हैं तो भी भर सकते हैं। तो यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे अदर देन साइंस सब्जेक्ट, तो ये सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर कौन सी बोर्ड से पास किया है अपनी बोर्ड सेलेक्ट करेंगे। पास में थ्री ईयर डिप्लोमा है तो आप इस पर सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर यस करेंगे। तो यहाँ पर आपको आपके पास में फिजिक्स मैथ सब्जेक्ट है तो यस करेंगे। तो यहाँ पर ये ऑप्शन मिल जाएंगे साइंस सब्जेक्ट और अदर देन साइंस सब्जेक्ट और बोथ साइंस सब्जेक्ट, तो जो भी है वो यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। जैसे आपके पास में ये नहीं है तो इस पर नो पर टिक करेंगे। तो यहाँ पर you are not eligible appear, तो ये इसके लिए नहीं पात्र रहेंगे, तो यहाँ पर यस करना पड़ेगा। और उसके बाद में अगर आपके पास में टू ईयर वोकेशनल कोर्स है तो इस पर सेलेक्ट करेंगे आप। यहाँ पर आपके पास में ये फिफ्टी परसेंट एग्रीगेट परसेंटेज होना चाहिए यहाँ पर। तो उसके बाद में यहाँ पर अगर आपके पास में have you been declare pass in physics और मैथ सब्जेक्ट है आपके पास में तो यहाँ पर यस करेंगे। तो यहाँ पर ये आप इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। और अगर नहीं करते हैं तो यहाँ पर आपको अदर देन साइंस सब्जेक्ट यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे तो आपको एंटर your vocational course की और ये डिटेल्स दे देना है सारी। तो यहाँ पर दोस्तों चलिए हम टेन प्लस टू यहाँ पर इससे फॉर्म फिल करके दिखाते हैं। पर ये आपके पास में है तो यस करेंगे और यहाँ पर किस सब्जेक्ट से है तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पर अप्लाइंग तो साइंस सब्जेक्ट है या अदर देन साइंस सब्जेक्ट वो यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। जो भी है यहाँ पर अपने बोर्ड का नाम सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर दोस्तों enter aggregate gross percentage minimum 50 percent mandatory है, तो यहाँ पर ये आपको अपना यहाँ पर परसेंटेज डाल देना है इस तरीके से। उसके बाद में indicated grading system as per marksheet, आपका जो रिजल्ट है परसेंटेज में आता है या सीजीपीए या ग्रेड जो भी जिसमें भी आता हो सेलेक्ट करेंगे। जैसे परसेंटेज में आता है तो यहाँ पर आपको अपने सारे ये जो सब्जेक्ट है इसके नंबर डालना है। तो यहाँ पर सबसे पहले इंग्लिश, तो यहाँ पर इंग्लिश में कितने नंबर आए वो यहाँ पर डालेंगे, टोटल कितने का होता था वो डालेंगे। यहाँ पर सब्जेक्ट वाइज परसेंटेज, तो यहाँ पर कितने परसेंटेज बने इस तरीके से आपको टाइप करना है। यहाँ पर मैथ के ऑप्टेन मार्क, यहाँ पर टोटल कितने का होता था, यहाँ पर सब्जेक्ट वाइज परसेंटेज, यहाँ पर फिजिक्स के नंबर, यहाँ पर बायोलॉजी के नंबर, ये डिटेल्स आपको डाल देना है। उसके बाद में do you have computer knowledge, आपके पास में कंप्यूटर नॉलेज है तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं। तो इनमें से बेसिक नॉलेज है या इंटरमीडिएट या एडवांस वो सेलेक्ट करेंगे। अगर नहीं है आपके पास में तो नो पर टिक कर सकते हैं। यहाँ पर do you have any additional marksheet, यहाँ पर आपके पास में अदर सब्जेक्ट एक्स्ट्रा मार्कशीट है जैसे सप्लीमेंट्री आई थी या फिर वोकेशनल कोर्स या जो भी इनमें से कोई भी अदर एक्स्ट्रा मार्कशीट है तो यहाँ पर आप यस कर सकते हैं, नहीं है तो आप नो पर टिक करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों higher education qualification graduation status, आप ग्रेजुएशन आप परस्यूइंग में है या कंप्लीट हो गया है या डिसकंटिन्यू या फिर नॉट एप्लीकेबल, अगर नहीं है आपकी ग्रेजुएशन तो नॉट एप्लीकेबल पर टिक करेंगे और सेव बटन पर क्लिक करेंगे और उसके बाद में सेव एंड कंटिन्यू करेंगे। यहाँ पर आपको मार्कशीट अपलोड करना पड़ेगा, तो यहाँ पर अपलोड टेंथ मार्कशीट सर्टिफिकेट, तो यहाँ पर आपको ब्राउज़ पर क्लिक करके अपनी मार्कशीट अपलोड कर सकते हैं या फिर डिजी लॉकर से अपलोड करना चाहते हैं तो fetch document form digi locker यहाँ से भी कर सकते हैं। तो जैसे आपको इससे करना है, सेव है आपके पास में, तो यहाँ से ब्राउज़ पर क्लिक करके यहाँ से मार्कशीट सेलेक्ट करेंगे और सेव करेंगे। और उसके बाद में यहाँ पर upload original scan copy ten plus two marksheet, तो यहाँ पर आपको ओरिजिनल मार्कशीट अपलोड करना है। तो यहाँ पर ब्राउज़ पर क्लिक करके सेलेक्ट करेंगे और सेव बटन पर क्लिक करेंगे तो अपलोड हो जाएगी। तो उसके बाद में यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू करेंगे। अगले स्टेप आती है कम्युनिकेशन डिटेल्स। तो दोस्तों यहाँ पर आपको अपना परमानेंट एड्रेस डालना है। दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करें और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। यहाँ पर आपका हाउस नंबर डालना है या स्ट्रीट कॉलोनी, अपना यहाँ पर फुल एड्रेस डाल देंगे। उसके बाद में यहाँ पर स्टेट, कौन से स्टेट से है आप अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है।
और यहाँ पर सब डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पर आपका जो तहसील होता है वो यहाँ पर तहसील, तहसील सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर विलेज टाउन सिटी का नाम डाल देना है और यहाँ पर आपको नियरेस्ट पुलिस स्टेशन जो भी हो आपका उसका नाम डालेंगे। यहाँ पर पोस्ट ऑफिस का नाम डालेंगे और यहाँ पर अपने एरिया का पिन कोड डाल देंगे। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आपको आधार नंबर कार्ड ऑप्शनल में है, यहाँ पर आप अपना आधार नंबर डालेंगे इस बॉक्स में, अगर है तो डाल देना है आपको यहाँ पर। उसके बाद में यहाँ पर कम्युनिकेशन एड्रेस, तो यहाँ पर दोस्तों check your communication address same permanent address, अगर आपका ऊपर जो परमानेंट एड्रेस डाला वो और लोकल एड्रेस दोनों सेम है तो इस डब्बा पर टिक कर देना है। अलग से देना चाहते हैं अपना लोकल एड्रेस तो यहाँ पर अलग से भी दे सकते हैं। डोमिसाइल स्टेट, आप परमानेंट कौन से स्टेट से है, डोमिसाइल सर्टिफिकेट वो यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट कौन सा डिस्ट्रिक्ट से आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट बना है वो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में सेव एंड कंटिन्यू करेंगे तो अगली स्टेप आपके सामने आती है। पर दोस्तों एडिशनल डिटेल्स, तो यहाँ पर आपको ध्यानपूर्वक ये डिटेल्स डालना है। यहाँ पर enter any one clearly visibly permanent mark your body, तो यहाँ पर दोस्तों आपको परमानेंट आपकी बॉडी पर कोई टैटू हो या जला कटा किसी का भी निशान हो वो यहाँ पर परमानेंट आइडेंटिफिकेशन मार्क्स आपको यहाँ पर डालना है। और यहाँ पर आपको कैंडिडेट हाइट यहाँ पर देख सकते हैं, आपकी हाइट जो मांगी है 152.5, तो आपकी कितनी है वो डालेंगे। यहाँ पर आपका कैंडिडेट चेस्ट डाल देंगे और यहाँ पर बेस्ट साइज, यहाँ पर आपका बेस्ट साइज डाल देना है। यहाँ पर शूज साइज डाल देना है, आपके कौन से शूज पहनते हैं वो साइज डालना है, ये अपने अकॉर्डिंग आपको डाल देना है। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों एडिशनल डिटेल्स, यहाँ पर are you certificate holder on national cadet NCC का सर्टिफिकेट है तो यहाँ पर यस कर सकते हैं और कौन सा है वो सेलेक्ट करेंगे, नहीं है तो आपको नो पर टिक करना है। यहाँ पर are you children of serving related ये है तो यस करेंगे, नहीं तो आपको नो पर टिक करना है। यहाँ पर discharge from Indian army, Indian navy, government organisation state, तो ये है तो यस करेंगे, नहीं तो आपको नो पर टिक करना है। यहाँ पर दोस्तों नॉलेज ऑफ ड्राइविंग का आपको नॉलेज है तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं। और आपके पास में ड्राइविंग कौन सा है, ला, लाइट मोटर व्हीकल या हैवी या टू व्हीलर जो भी हो वो यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं है तो आप नो पर टिक करेंगे। यहाँ पर do you have knowledge in any other trades like welding, soldering, lathe, तो यहाँ पर अगर कोई वर्क है आपको इसका तो आप यस कर सकते हैं, नहीं तो आपको नो पर टिक करना है। अदरवाइज़ यहाँ पर इसका भी आपको नॉलेज है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का तो यस करेंगे, नहीं तो आपको यहाँ पर दोस्तों इन सब पर नो पर टिक कर देना है। अगर इन कैटेगरी में आप आते हैं तो आप यस कर सकते हैं। यहाँ पर language noun other than Hindi English के अलावा कोई लैंग्वेज आती है तो यहाँ पर यस करके उसका नाम डाल सकते हैं, नहीं आती है तो नो पर टिक कर सकते हैं। उसके बाद में medical history, candidate medical history डालना है यहाँ पर आपको। यहाँ पर फैमिली मेडिकल हिस्ट्री ये डाल देना है, ऑप्शनल में है डालना चाहे तो। उसके बाद में सेव एंड कंटिन्यू करेंगे। दोस्तों अगली स्टेप आती है फ़ोटो एंड सिग्नेचर अपलोड करना। तो यहाँ पर आपको ध्यान से समझना है, नहीं तो आपका फ़ोटो और यहाँ पर सिग्नेचर और थंब इम्प्रेशन अपलोड नहीं होगा। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है, तो यहाँ पर आपको बहुत ही इम्पोर्टेंट स्टेप है, तो इसको ध्यानपूर्वक समझना है, तो आपका फ़ोटो अपलोड हो जाएगा, नहीं तो आप तुपेंगे बार बार आपका फ़ोटो अपलोड नहीं होगा, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आपका फ़ोटोग्राफ का साइज़ जो है 10 से 50 के बी के अंदर में होना चाहिए और जो फ़ोटो है आपकी इस तरीके का सैंपल इमेज है। यहाँ पर आपको स्टूडियो पर जाना है और सिलेक्ट पट्टी पकड़कर यहाँ पर नेम और डेट डेट ऑफ यहाँ पर डेट डलवाना है फ़ोटो खिंचाने का, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। ऐसी फ़ोटो ही आपको खिंचवाना है सिलेक्ट पट्टी के साथ में ये नाम और डेट डलवा फ़ोटो खिंचाने की। तो यहाँ पर आपका जो फ़ोटोग्राफ का नेम है, फाइल नेम, तो यहाँ पर आपका पासपोर्ट फ़ोटोग्राफ का जो फाइल नेम रहेगा पासपोर्ट अंडरस्कोर फ़ोटोग्राफ, आपको रीनेम करके फ़ाइल का नाम ये रखना है, तभी आपका फ़ोटो अपलोड होगा। और सिग्नेचर का सिग्नेचर रखना है और थंब इम्प्रेशन का फ़ाइल का नाम जो है थंब अंडरस्कोर इम्प्रेशन, तो यही सेम टू सेम रखना है, नहीं तो आपका फ़ोटो और ये चीज़ें अपलोड नहीं होगा। तो आप चाहो तो इसको कॉपी करके और आपका जो फाइल का नेम है वो रीनेम करके और ये पेस्ट कर सकते हैं। तो आपका इस प्रकार से तीनों का फाइल नेम यही होना चाहिए, तभी अपलोड होंगे। तो आपको यहाँ पर ब्राउज़ पर क्लिक करना है, अपना फ़ोटो अपलोड करना, फोटोग्राफ आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद में कंटिन्यू टू इमेज करेक्शन इस पर क्लिक करेंगे। दोस्तों इस तरीके से फोटोग्राफ चॉइस करना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको इससे आड़ा या तिरछा इस तरीके से एडजस्ट कर लेना है। अगर आपको लगता है कि आपका लाइव प्रीव्यू सही है तो आपको प्रीव्यू इमेज इस पर क्लिक करेंगे और सबमिट करेंगे, तो यहाँ पर आपका जो फोटोग्राफ है अपलोड हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं फोटोग्राफ अपलोड हो चुका है। अपने तीनों डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद में फ़ोटो, सिग्नेचर और थंब, उसके बाद में यहाँ पर सेव बटन पर क्लिक करना है तो सेव हो जाएंगे। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों कैप्चर लाइव इमेज, तो यहाँ पर आपको अपना लाइव इमेज खींचना है कैप्चर। तो दोस्तों अगर आप मोबाइल से भर रहे हैं तब भी आपका हो जाएगा, या कंप्यूटर से भर रहे हैं तब भी आपका हो जाएगा। तो यहाँ पर फॉर्म आपको स्टार्ट कैमरा, आपको मोबाइल में लॉगिन करेंगे तो यहाँ पर आपको स्टार्ट कैमरा इस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर सैंपल इमेज आप देख सकते हैं, इस तरीके का आपको जो पासपोर्ट साइज़ का होता है उतना साइज़ का आपको फ़ोटो कैप्चर करना है। और उसके बाद में स्टार्ट कैमरे पर क्लिक करके अपना फ़ोटो यहाँ पर कैप्चर कर लेंगे। दोस्तों अपना फ़ोटो आपको लाइव कैप्चर करने के बाद में सेव एंड कंटिन्यू करेंगे। तो फिर उसके बाद में अगली स्टेप आती है यहाँ पर exam city preference. Phase one के लिए आपको सबसे पहले अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे, कौन से स्टेट में आपको फर्स्ट प्रेफरेंस चाहिए। उसके बाद में अपनी सिटी यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। इसी प्रकार से आपको यहाँ पर पांचों सिटी अलग अलग चॉइस कर लेना है और उसके बाद में सेव एंड कंटिन्यू करना है। तो फिर अगली स्टेप आती है यहाँ पर ASC centre preference for phase second के लिए। यहाँ पर आपको कौन से सेंटर चाहिए सबसे स्टार्टिंग में अपने हिसाब से ये सेलेक्ट कर लेना है, प्रेफरेंस दे देना है। जैसे पहले आपको ये चाहिए तो यहाँ पर पहला सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर फिर सेकंड ये चाहिए तो सेकंड, इस तरीके से आपको यहाँ पर ये सारे बारह और तेरह जितने भी है वो अलग अलग आपको चॉइस कर लेना है। उसके बाद में सेव एंड कंटिन्यू करेंगे। दोस्तों फिर यहाँ पर आपको प्रीव्यू चेकआउट कर लेना है कि आपने सारी डिटेल्स जो डाली है वो एकदम सही है। अगर आप कुछ एडिट करना चाहते हैं तो अभी एडिट कर सकते हैं, बाद में एडिट नहीं होगा, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर आपको पेस्ट your photo, तो यहाँ पर दोस्तों आपको प्लेस, आप कहाँ से ये फॉर्म भर रहे हैं, अपनी जगह का नाम डाल देंगे। उसके बाद में ड्राफ्ट एप्लीकेशन फॉर्म चाहते हैं तो इस पर यहाँ से इसे प्रिंट भी कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि सारी डिटेल सही है तो इन दोनों बॉक्स पर टिक करेंगे और यहाँ पर कंटिन्यू टू पेमेंट इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इंस्ट्रक्शन है वो चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। कोई भी एक गेटवे आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है और यहाँ पर नेट बैंकिंग या क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या यूपीआई या इनसे किसी से भी ऑप्शन से आप पेमेंट कर सकते हैं। अगर इंटरनेट बैंकिंग से आप करना चाहते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। हाई दिखा रहा है तो यहाँ पर पे इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको कोई भी एक ऑप्शन क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड या इंटरनेट बैंकिंग सेलेक्ट करके आप यहाँ से अपने बैंक का नाम सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से आपको अपने फॉर्म की फाइनली पेमेंट कर देना है। इसका प्रिंट आउट निकाल कर सेव करके अपने पास में रख लेना है। तो दोस्तों इस तरीके से आप अग्निवीर वायु इंटेक जीरो वन दो हज़ार पच्चीस के लिए अपना ऑनलाइन फॉर्म घर बैठे आसानी से भर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल नोटिफिकेशन ऑल पर सेट रखें जिससे आगे भी आपको इससे रिलेटेड वीडियो मिल सके। Thank you दोस्तों, धन्यवाद।